क्या आपने सोचा है कि pimples क्यों और कैसे बनते हैं? इस इशू की वजह से लोग बहुत परेशान होते हैं। चलें आज देखते हैं किस तरह pimples बनते हैं और किस तरह हम इनसे बच सकते हैं। Pimples बेसिकली सीबेशियस ग्लैंड की एक्टिविटी से बनते हैं जो हमारी स्किन के अंदर प्रेजेंट होती हैं। ये ग्लैंड एक ऑयली सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं जिसे हम sebum कहते हैं। सीबेशियस ग्लैंड sebum को प्रोड्यूस करते हैं और sebum पोर स्किन में मौजूद पोर्स के थ्रू हमारी स्किन की सरफेस पर आती है और इसको मॉइस्चराइज़ करती है। बट समटाइम्स क्या होता है कि आपके सीबेशियस ग्लैंड में ऑयल की प्रोडक्शन एक्सेसिव हो जाती है और आपकी जो पोर्स होते हैं वो डेड स्किन सेल्स की वजह से ब्लॉक हो जाते हैं और sebum जो है वो बाहर मूव नहीं कर पाती, जिसकी वजह से वो अंदर ही एक्यूमुलेट होती रहती है और इन्फ्लेमेशन का बायस बनती है। sebum के अंदर एक्यूमुलेट होने से बैक्टीरिया की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। बैक्टीरिया की ग्रोथ होने की वजह से हमारा इम्यून सिस्टम जो इम्यून सेल्स होते हैं उसको इन्फ्लेमेशन की साइड पर भेजता है, जिसकी वजह से इस एरिया में रेडनेस और स्वेलिंग डेवलप हो जाती है और एक बम्प सा महसूस होने लग जाता है जो कि बाद में पिंपल की शक्ल इख्तियार कर लेता है। पिंपल ज़्यादा उन लोगों में बनते हैं जो कि ऑयली और फास्ट फूड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। सो अगर आप इनसे बचना चाहते हैं तो आपको ऐसे फास्ट फूड और जंक फूड को खाना अवॉइड करना होगा। दूसरा, pimples को अवॉइड करने के लिए आपको फ्रेश फ्रूट्स, सैलड्स और वेजिटेबल्स का यूज़ ज़्यादा करना होगा। ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। इसके अलावा you can consult your dermatologist, different laser therapies और ड्रग्स के थ्रू acne को ट्रीट किया जा सकता है and you can get a flawless skin. Thanks for watching. If you like, please subscribe my channel.